हेलो दोस्तों, मैं हूं राजकुमार, आपको स्वागत करता हूं Taranga Electronics चैनल में। तो दोस्तों आज का जो वीडियो है, ये जो चेसिस आप देख रहे हो ये बहुत पुराना वाला एक चेसिस है। ये चेसिस का जो नाम है Fonda 4, ठीक है। तो एक दोस्त मुझे कमेंट किया है। तो दोस्तों इसका पहले आपको बताना चाहता हूँ कि मैं एक Telegram channel और टेलीग्राम ग्रुप बनाया, ठीक है। वो जो Telegram channel और टेलीग्राम ग्रुप बनाया, वो ग्रुप और चैनल का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर दे के रखा है। तो टेलीग्राम ग्रुप पर बहुत मेंबर अभी तक ज्वाइन हुआ है, ठीक है। और वो, वो ग्रुप पर बहुत मेंबर आपका अपना प्रॉब्लम डिस्कस करता है और मुझे भी वो ग्रुप पर है। मैं कुछ कुछ टाइम जब फ्री रहता हूँ तो मैं वो ग्रुप का अंदर जो दोस्त कमेंट करता है उसका प्रॉब्लम को मैं बारे में मैं सॉल्व करने का कुछ टिप्स मैं दे देता हूँ और मैं डिस्कस भी कर देता हूँ और कुछ चैनल का वीडियो का लिंक मैं दे देता हूँ। दोस्तों आपका अपना प्रॉब्लम के बारे में आप डिस्कस कर सकते हो चैनल पर आके। तो दोस्तों वो चैनल पर आप ज्वाइन हो सकते हो, डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर उसका लिंक मिलेगा। तो वो Telegram channel ग्रुप पर एक दोस्त मुझे ये पीसीबी का एक पिक सेंड किया और बात है कि ये जो चैसिस होता है इसका 110 Volt line कौन सा है और 27 Volt line कौन सा है, 10 Volt line कौन सा है और 15 Volt line कौन सा है। तो एक्चुअली वो दोस्त ने वो दोस्त सही बात है क्योंकि इसका अंदर वो सब वोल्टेज नहीं है, ठीक है। तो ये पीसीबी पर कौन कौन वोल्टेज मिलता है इसके ऊपर आपको डिस्कस करूंगा और पीसीबी के अंदर कुछ प्रॉब्लम के बारे में डिस्कस करूंगा, ठीक है दोस्तों। इसलिए वीडियो शुरू से लास्ट तक देखिए, ठीक है। तो दोस्तों ये जो पीसीबी आप देख रहे हो ये चैसिस का जो नाम है Fonda 4, ठीक है। अभी जो वर्तमान मार्केट पर जो चैसिस देखने को मिलता है वो China किट का जो होता है, डबल एट का जो आईसी होता है, ठीक है। तो वो चैसिस अभी वर्तमान पर आ गया और कुछ दिन पहले, 3-4 साल का पहले ये चैसिस अधिक यूज़ होता था, ठीक है। जो पैनोरमा, पीकन और रॉनिक्स, ठीक है, पैनोरमा, पीकन और रॉनिक्स, वो तीनों कंपनी ये चैसिस को खुद यूज़ करता था। और जब अलग अलग जो कंपनी उसका जो पीसीबी अधिकतर प्रॉब्लम देखा जाता है, वो प्रॉब्लम सॉल्व करने के बाद और सॉल्व करने का समय बहुत कुछ प्रॉब्लम जब आ जाता है तो मार्केट का जो टेक्नीशियन होता है वो ये पीसीबी लगा देता है, लगा देता था, ठीक है। तो ये जो पीसीबी का नाम है Fonda 4, ठीक है। आप देख सकते हो इसका फॉन्ट साइज मैं आपको ये दिखाता हूँ, आपको पीछे साइड भी आपको दिखाता हूँ, आप देख सकते हो ये पीसीबी का पीछे साइड है, ठीक है, बैक साइड है। तो ये पीसीबी का डिटेल्स आपको बताऊंगा, तो इसलिए वीडियो शुरू से आप लास्ट तक देखिए, आपका बहुत नॉलेज मिलेगा। जो न्यू टेक्नीशियन होता है उसको भी बहुत नॉलेज मिलेगा, ठीक है।
फर्स्ट आप ये देख लीजिए, ये जो पीसीबी होता है, ये पीसीबी का ये जो सेक्शन होता है ये टोटली पावर सेक्शन होता है कि ये हॉट सेक्शन, ये जो बॉर्डर आप देख रहे हो, ठीक है, ये हॉट सेक्शन होता है। और ये जो तीनों का पत्ती का अंदर जो दिख रहे हो, ये वीडियो IF section और साउंड IF section का सिस्टम होता है। और ये साउंड आईसी है, ठीक है, और इसका पास ये साउंड आईसी आउटपुट का जैक है। और दोस्तों ये पीसीबी का ये एक कोना वाला, ये जो पीसेट आप देख रहे हो, ठीक है, ये जो कोना वाला एक पीसेट, ये साउंड को एडजस्ट करने के लिए पीसेट यूज़ होता है, ठीक है। और उसका बाद ये तो ट्यूनर सबको पता है, और उसका बाद ये एस टी है, ये सबको पता है। और ये एक पार्ट्स आप देख रहे हो, ये डिले है, ये पार्ट्स का जो नाम है डिले है, क्योंकि ये डिले जो काम करता है कलर प्रॉब्लम के और कलर सेक्शन का ये डिले काम करता है कलर कंट्रोल करने के लिए, ठीक है। और दोस्तों उसका बाद ये क्रोमा आईसी है। और दोस्तों ये जो आईसी ये क्रोमा कंट्रोल आईसी है, ठीक है, एक्चुअली ये प्रोसेसर आईसी है। और दोस्तों ये आईसी का वर्टिकल, ये पीसीबी पर वर्टिकल आईसी नहीं यूज़ होता है, ठीक है, वर्टिकल आईसी नहीं, नहीं यूज़ होता है। ये सेक्शन का जो वर्टिकल, ये दो ट्रांजिस्टर आप देख रहे हो, ये जो दो ट्रांजिस्टर, ये वर्टिकल का दो ट्रांजिस्टर है, ठीक है। और इसका पास एक छोटा वाला एक ट्रांजिस्टर है, ये वर्टिकल ड्राइवर ट्रांजिस्टर है, ओके दोस्तों। तो दोस्तों इसका आउटपुट ट्रांजिस्टर और Eht section जिस तरह अलग अलग पीसीबी पर काम होता है, ये सेम सिस्टम है। तो इसका जो आउटपुट वोल्टेज, ये जो चॉपर से आउटपुट वोल्टेज आउटपुट होता है, इसका बारे में आपको जानकारी देगा और अलग अलग कुछ प्रॉब्लम के बारे में आपको जानकारी देगा, ठीक है। तो इसलिए वीडियो शुरू से लास्ट तक देखिए, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों और इधर देखिए, ये दो जो पॉइंट है, ये एसी सप्लाई का पॉइंट है, और ये जो दो पॉइंट, ये डिगॉसिंग कॉइल का पॉइंट है। दोस्तों ये पीसीबी पर कंपनी पीटीसी यूज़ नहीं, नहीं यूज़ किया है, एनटीसी, ये जो एनटीसी, एनटीसी यूज़ किया है। तो दोस्तों ये एनटीसी फट गया अभी, तो ठीक है, कोई बात नहीं है। आपको ये पीसीबी को डिटेल्स आपको बताऊंगा, ये पीसीबी आप शुरू से लास्ट तक देखिए वीडियो, ठीक है, आपको ज़रूर कुछ नॉलेज मिलेगा। तो दोस्तों आप देख सकते हो पीसीबी को मैं उल्टा किया, और ये जो बॉर्डर आप देख रहे हो, ठीक है, ये जो बॉर्डर, ये जो बॉर्डर का अंदर ये हॉट सेक्शन है, ठीक है, और ये बॉर्डर का बाहर जो होता है ये कूल सेक्शन है, ठीक है, ओके। तो दोस्तों फर्स्ट ये दो पॉइंट पर ऐसे इनपुट होने का बाद ये जो लाइन आप ट्रैक कर सकते हो, ये ऐसा एक रेजिस्टेंस है, और यहाँ पर एक कॉयल है जो लाइन फिल्टर कॉयल, और ये जो लाइन आप देख रहे हो, ठीक है, ये जो लाइन, सॉरी ये कॉयल नहीं है, यहाँ से यह कॉयल है और यहाँ से ये कॉयल का पॉइंट है, ठीक है। और यहाँ से ये एक रेजिस्टेंस है। और टोटल ये होने का बाद ये चारों रेक्टिफाइड डायोड ये यहाँ पर यूज़ होता है। चारों रेक्टिफाइड डायोड यूज़ होने के बाद ये मेन फिल्टर कैपेसिटर पॉइंट पर आता है डीसी वोल्ट डीसी वोल्ट करके, ठीक है। चारों डायोड डीसी वोल्ट करता है। डीसी वोल्ट करने के बाद ये मेन फिल्टर कैपेसिटर पर आता है। और दोस्तों ये जो पॉइंट आप देख रहे हो ये सेक्शन रेगुलेट करता है। यहाँ पर तीनों ट्रांजिस्टर है, ठीक है। आपको उल्टा करके एक बार दिखाता हूँ। ये पीसीबी का जो अधिकतर फॉल्ट होता है, ये तीनों जो ट्रांजिस्टर होता है, ये अठारह पंद्रह दस पंद्रह का ट्रांजिस्टर है, ठीक है। अधिकतर ये ट्रांजिस्टर फॉल्ट हो जाता है, ठीक है। और ये जो पीसेट आप देख रहे हो, ये Pset hundred ten volt line को एडजस्ट करने के लिए फ्यूज पीसेट यूज़ होता है, ठीक है। लेकिन दोस्तों ये सेक्शन पर ऑप्टोकपलर कंपनी यूज़ नहीं किया है, ठीक है। तो दोस्तों आ, ये पीसीबी का जो फॉल्ट है, ये चॉपर का फॉल्ट है। चॉपर का अंदर से फ्लैशिंग होता है और ये चिट चिट करके ये चॉपर से आवाज़ निकलता है, ठीक है। तो ये रेडी पीसीबी नहीं है, मैं बाद में रिपेयर करूँगा और कुछ दिन बाद आपको एक वीडियो दे देगा। तभी मैं ये वीडियो आपको बनाता हूँ कि इसका थोड़ा नॉलेज आपको फर्स्ट दे देता हूँ। और दोस्तों ये एक रिले है, ठीक है। ये बारह वोल्ट का एक रिले है, ट्वेल्व वोल्ट का रिले है, ठीक है। तो ये मैं आपको डिस्कस करूँगा इसका वोल्टेज डिटेल्स। तो दोस्तों ये एसी इनपुट होने का बाद ये जो सेक्शन ये रेगुलेट करने का बाद ये जो रिले आपको देखा है, ये जो रिले का एक दो तीन चार और पाँचों पॉइंट है, ठीक है। अब अच्छा करके एक बार देख लीजिए, एक दो तीन चार और पाँचों पॉइंट है, ठीक है। ये रिले का जो मिडिल पॉइंट होता है, ये पिन पर वन हंड्रेड टेन वोल्ट आता है, ठीक है। ये लाइन आप टक लीजिए, ये जो लाइन यहाँ से यहाँ तक एक डायोड है। और ये चॉपर का जो ये जो पिन नंबर होता है, ये पिन ये पिन से वन हंड्रेड टेन वोल्ट आउटपुट होता है, ओके। और ये दो पिन ग्राउंड है, ये नेगेटिव है और ये नेगेटिव दोनों पिन का बीच ये हंड्रेड टेन वोल्ट आउटपुट होता है, बीच में एक डायोड है। ये डायोड हंड्रेड टेन वोल्ट आउटपुट करने के बाद ये रिले का मिडिल पिन पर आता है। अब देख सकते हो, मैं उल्टा करके दिखाता हूँ। अब देख सकते हो ये एक जम्पर है, ठीक है, ये एक जम्पर है। ये मिडिल पिन से जम्पर पर एसी वोल्टेज आता है और ये मिडिल पिन पर आता है, ठीक है। और मिडिल पिन आने का बाद जब ये पीसीबी को रिमोट से ऑन करूँगा और कुछ भी बटन पुश करके ऑन करूँगा, ऑन करने के बाद ये पिन पर हंड्रेड टेन वोल्ट आता है, ठीक है। ये रिले का एक पॉइंट है, आप देख सकते हो ये रिले है, ये एक रिले है, ठीक है, ये एक रिले है, ठीक है। ये रिले का ये पिन पर हंड्रेड टेन वोल्ट आता है और हंड्रेड टेन वोल्ट आने का बाद दोस्तों ये जो लाइन आप देख रहे हो, ये लाइन से इधर एक डायोड है, ठीक है। तो ये डायोड ये एसी वोल्ट को डीसी करके इधर आउटपुट देता है। ये जो डायोड आप देख सकते हो, आपको दिखाता हूँ, ये जो डायोड है, ठीक है, ये जो डायोड है आप अच्छा करके देख सकते हो, ये जो डायोड है, ये डायोड से वन टेन वोल्ट इधर आता है और आने का बाद यहाँ से यहाँ तक एक कॉयल है, ठीक है। ये जो कॉयल आपको दिखाता हूँ किसी भी उल्टा करके, ये छोटा वाला कॉयल है, ठीक है, आप देख सकते हो ये कॉयल है, ये कॉयल से हंड्रेड टेन वोल्ट आउटपुट होता है। और दोस्तों ये पॉइंट पर एक जॉइंट आपको देखने को मिलेगा, तो मैं आयरन से जॉइंट का एक बार ओपन काट देता हूँ। ये जो जॉइंट है आप देख सकते हो, ये Fonda 4 सभी पीसी पर ये जॉइंट देखने को मिलेगा। तो ये जॉइंट मैं अलग काट दिया, क्योंकि पावर सप्लाई रेडी करने का समय ये जॉइंट ओपन करके आप काम करेगा तो बहुत अच्छा होता है, तो इसलिए कंपनी जॉइन करके रखा है, ठीक है। ये जॉइन है और ये जो लाइन, ठीक है, ये जो लाइन ये डायरेक्ट Eht supply पर जाता है, ठीक है। आपको दिखाता हूँ, आप ये लाइन ट्रैक करके फॉलो कीजिए, मैं दिखाता हूँ। ये जो लाइन ये से इधर से इधर से ये पिन पर आता है, ठीक है। और ये पिन पर आने के बाद इधर से इधर एक जंपर है, ठीक है। ये जंपर आप फॉलो कीजिए, आपको दिखाता हूँ। ये जो जंपर है, ठीक है, ये जो जंपर है आप देख सकते हो, ठीक है। ये जंपर पर ये सप्लाई आने का बाद दोस्तों आप देख सकते हो यहाँ से यहाँ तक एक कॉयल है, ठीक है। ये कॉयल होने के बाद ई एस टी का तीन नंबर पिन पर वन टेन वोल्ट, ठीक है, वन टेन वोल्ट आता है, ठीक है। और दोस्तों एक बात आप ध्यान दीजिए, ये जो वन टेन वोल्ट का जो लाइन है, ठीक है, ये लाइन पर ये लाइन पर ज़रूर एक जेनर डायोड आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। वो जेनर डायोड का जो नंबर होता है वन हंड्रेड इलेवन वोल्ट का जेनर है। तो दोस्तों कुछ कुछ सेट पर वो जेनर ये पोजीशन पर देखा जाता है और कुछ कुछ जेनर ई एस टी का पास देखा जाता है, लेकिन उसका जो लाइन है वन टेन वोल्ट का लाइन पर ही जेनर है, क्योंकि वो वन टेन वोल्ट फिक्स्ड है। दोस्तों आपको दिखाता हूँ, ये जो लाइन जंपर है, ये जंपर का पास एक ग्राउंड का साथ एक डायोड देखने को आपको मिलेगा, ठीक है। ये एक जेनर है, जेनर डायोड है, वन हंड्रेड इलेवन वोल्ट का डायोड है दोस्तों, ये लाल वाला डायोड है, आप देख सकते हो, ये वन हंड्रेड टेन वोल्ट का फिक्स जेनर है।
जिस तरह five volt zener, six volt zener, six point seven volt zener, इस तरह ये फिक्स्ड वोल्ट जेनर है, ठीक है। जब आ, कुछ भी रीजन से ये पावर सेक्शन फॉल्ट हो जाता है और पावर सेक्शन से वोल्टेज अधिक आउटपुट होता है, अधिक आउटपुट वोल्टेज होने का बाद ये लाइन का जो 110 वोल्ट का जो डायोड होता है ये शॉर्ट हो जाता है, ठीक है। जिस पीसी पर 110 वोल्ट देखने को नहीं मिलेगा तब ज़रूर ये 111 वोल्ट का जेनर आप फॉलो कीजिए, वो ज़रूर आपको शॉर्ट देखने को मिलेगा, ठीक है। ये वो जेनर है, ठीक है। आइए उसका बाद आपको दिखाता हूँ ये जो जेनर, ये आप देख सकते हैं ये स्टिकर नेगेटिव है और ये नेगेटिव का साथ ये फॉरवर्ड करके कनेक्शन किया है, ठीक है। तो दोस्तों ये 110 Volt line के बारे में आपको बताया और ये जो 110 Volt line होता है, ये 110 Volt line का दोस्तों एक कैपेसिटर है, आप देख सकते हो। सभी मेन मेन लाइन पर एक फिल्टर कैपेसिटर देखने को मिलता है। तो दोस्तों ये 110 Volt line का एक फिल्टर कैपेसिटर है, आप उल्टा करके भी देख सकते हो। ये 110 वोल्ट का लाइन का एक फिल्टर कैपेसिटर है और दोस्तों ये मेन पावर फिल्टर का कैपेसिटर है, ओके। इसका बाद दोस्तों जो China किट के बारे में आपको बहुत वीडियो में देखा है, twenty seven volt, fifteen volt, ten volt अलग अलग आउटपुट होता है। ये सर्किट से सिर्फ ये हंड्रेड टेन वोल्ट आउटपुट होता है और एक ट्वेल्व वोल्ट आउटपुट होता है। तो दोस्तों ये ट्वेल्व वोल्ट ये पॉइंट से आउटपुट होता है, ठीक है। ये जो कॉयल हंड्रेड टेन वोल्ट कॉइन का हंड्रेड टेन वोल्ट लाइन का पास ये जो कॉयल पॉइंट, यह से एक कॉयल है और जंपर भी हो सकता है और यह से एक डायोड है, ठीक है। आप देख सकते हो, आपको उल्टा करके दिखाता हूँ, आप देख सकते हो ये जो डायोड है, ठीक है, ये डायोड से ट्वेल्व वोल्ट आउटपुट होता है, ठीक है। ये ट्वेल्व वोल्ट आप देख सकते हो, ये जो लाइन ये डायरेक्ट, ये देखिए ये डायरेक्ट 12 Volt line यहाँ पर आता है, ठीक है। आप देख सकते हो ये जो लाइन यहाँ पर आता है, आने के बाद यहाँ पर एक रेजिस्टेंस है और ये साउंड जो आईसी होता है साउंड आईसी को सप्लाई देता है, ओके। और उसके बाद ये जो लाइन आप देख रहे हो ये नीचे चला गया, ठीक है, ये नीचे चला गया और यह से एक रेजिस्टेंस है और रेजिस्टेंस का बाद दोस्तों आप देख सकते हो ये जो लाइन ये और एक भी एक जंपर है और ये छोटा वाला एक five volt regulator transistor regulator IC है, ठीक है। आपको ये आईसी उल्टा करके दिखाता हूँ, ये फाइव वोल्ट रेगुलेटर आईसी है, ठीक है। ये फाइव वोल्ट रेगुलेटर अलग अलग सप्लाई देता है, तो आप अलग अलग लाइन, ये फाइव वोल्ट आउटपुट लाइन है, ये आप ट्रैक करेगा तो आपको पता चल जाएगा कि कौन कौन सेक्शन पर सप्लाई जाता है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ इसका जो हंड्रेड टेन वोल्ट लाइन और ट्वेल्व लाइन ये चॉपर से आउटपुट होता है, ये, ये आपको पता चल गया। और उसका बाद आपको दिखाऊंगा कि इसका ये वर्टिकल सप्लाई और Eht जो अलग अलग आउटपुट होता है दोस्तों, ये Eht से एबीएल वोल्टेज आउटपुट नहीं होता है, एएफसी वोल्टेज का पिन है, ठीक है। और ये ट्यूनर का जो वोल्टेज आप देख सकते हो। तो दोस्तों ये पीसीबी डिटेल्स आपको एक एक लाइन दिखाने के लिए तो बहुत टाइम और बहुत वीडियो लॉन्ग हो जाएगा, तो इसलिए मैं ये पीसीबी का मैं ड्राइंग आपको थोड़ा सा बताऊंगा, ठीक है। और एक बात, ये पीसीबी पर आपको सप्लाई देके दिखाऊंगा, लेकिन दोस्तों ये बहुत पुराना पीसीबी है और इसका ये जो Eht फाइनल एनोड ये चुआ से ये काट कर दिया और ये पॉइंट को काट कर दिया। तो और ये जो बेस होता है, बेस का ऊपर आपको डिस्कस करता हूँ कि ये बेस पर ये जो अलग अलग पीसेट आप देख रहे हो, ये आर जी बी जो होता है और आर ड्राइव और बी ड्राइव का जो पीसेट होता है, ये पीसेट घुमा के आपको कलर एडजस्ट करना पड़ता है। लेकिन क्योंकि ये पी ये जो पीसीबी होता है, ये पीसीबी का आ, सर्विस मोड नहीं है, ठीक है, सर्विस मोड नहीं है। ये पीसीबी जब एडजस्ट करे तो कलर को जीरो कर दीजिए। जीरो करने का बाद ये पीसेट घुमा के आपको पिक्चर को ब्लैक एंड वाइट एडजस्ट करना पड़ेगा, ठीक है। Black white black and white जब एडजस्ट हो जाएगा उसका बाद आप कलर बढ़ाएगा तो colour originally same to same colour जो होता है वो आ जाता है, ठीक है। और कलर प्रॉब्लम के लिए ये जो डिले होता है, ये डिले अधिकतर फॉल्ट होता है। और इसका बाद ये जो कॉयल होता है और इसका बाद ये जो दो पीसेट होता है, ये अधिकतर फॉल्ट होता है, ये आपको एडजस्ट करके कलर को एडजस्ट करना पड़ता है, ठीक है। और दोस्तों ये जो पीसेट होता है ये वर्टिकल हाइट एडजस्ट करने का और वर्टिकल जो रोलिंग प्रॉब्लम, ये पीसेट एडजस्ट करके आप रोलिंग एडजस्ट कर सकते हो। और ये जो पीसेट ये हॉरिजॉन्टल सिंक का पीसेट है, हॉरिजॉन्टल सिंक देखेगा तो ये पीसेट को आपको एडजस्ट करना पड़ता है। और दोस्तों ये वर्टिकल का ये हाइट एडजस्ट करने का पीसेट है, ठीक है। और दोस्तों ये जो क्रिस्टल होता है, ये क्रिस्टल प्रॉब्लम से कलर प्रॉब्लम अधिकतर होता है, ये क्रिस्टल को आपको चेंज करना पड़ता है कलर प्रॉब्लम के लिए। और साउंड प्रॉब्लम के लिए आपको बात है ये पीसेट जो साउंड एडजस्ट करने के लिए यूज़ होता है। और ये जो पीसेट ये पावर 110 वोल्ट एडजस्ट करने के लिए यूज़ होता है। और दोस्तों यह पर एक पीसेट है, ये टोटल ब्राइट को कॉन्टेक्ट ब्राइट जो होता है ब्राइटनेस, टोटल ब्राइटनेस कंट्रोल करने के लिए पीसेट यूज़ होता है, ठीक है। तो दोस्तों ये जो पीसेट होता है ये एजीसी कंट्रोल करने का पीसेट है, ठीक है। तो ये मैं थोड़ा सा वोल्टेज आपको दिखाऊंगा। और आपको पता है कि इसका फाइनल एनोड काट गया और चूहा से काट दिया, और बहुत पुराना पी पीसीबी है और ये वायर पूरा ही काट दिया। तो ठीक है, मैं तब भी आपको थोड़ा सा वोल्टेज चेक करके दिखाऊंगा, क्योंकि मैं इसका Eht supply मैं ओपन करके रखा है, ठीक है, इसलिए इसका Eht supply output नहीं होगा और Eht भी ऑन नहीं होगा। तो इसलिए मैं एक 200 वाट बल्ब कनेक्शन करूंगा। ये 200 वाट बल्ब है, और ये हंड्रेड टेन वोल्ट का लाइन पर मैं लगाता हूँ, आप देख सकते हो। जिस तरह मैं China की टेस्ट करता हूँ आपको सेम तरह दिखाता हूँ। और दोस्तों आ, मैं नेगेटिव पर कनेक्शन करूँगा तो दोस्तों ये नेगेटिव है, ठीक है। ये नेगेटिव पर मैं ये कनेक्शन कर देता हूँ, ठीक है। ये नेगेटिव पर मैं कनेक्शन कर दिया और उसका बाद एक बार आपको सप्लाई देगा और कुछ डिटेल्स आपको बताऊंगा, ठीक है। और मीटर को मैं 200 डीसी रेंज पर सिलेक्ट करता हूँ। तो दोस्तों ये पीसीबी का कुछ फॉल्ट है, जो ये चॉपर फॉल्ट है। ये चॉपर अंदर से फ्लैशिंग होता है और चिरिक चिरिक आवाज़ निकलता है, तब भी आपको दिखाता हूँ रिक्स लेके, ठीक है। मैं एक बार से इसका ये एसी सप्लाई में कनेक्शन करके रखा है, ठीक है। ये एसी सप्लाई है और आपको जो देखूँगा आप फॉलो कीजिए ये पीसीबी को कैसे ऑन करना पड़ता है। तो दोस्तों आप देख सकते हो ये जो सिस्टम कंट्रोल आईसी है, ये आईसी का ये जो नेगेटिव पॉइंट होता है, नेगेटिव पॉइंट का साथ ये एक दो और तीन नंबर, ये नीचे से तीन नंबर जो पॉइंट होता है, ये तीन नंबर पॉइंट से और नेगेटिव पॉइंट का साथ टच करेगा तो इसका जो आउटपुट वो आउटपुट होने लगेगा, ठीक है। आपको दिखाऊंगा, आप वीडियो शुरू से लास्ट तक देखिए। तो दोस्तों मैं सप्लाई दे दिया, ठीक है। और इसका जो चॉपर से चिरिक चिरिक आवाज़ निकलता है, तो इस टाइम आपको दिखाऊंगा कि इसका जो नेगेटिव यहाँ पर वोल्टेज अभी नहीं है, ठीक है। आप फॉलो कीजिए, देखिए यहाँ पर वोल्टेज नहीं है, ठीक है। तो जब मैं ट्वीजर, ये मैं ट्वीजर है, ट्वीजर से ये जो नेगेटिव पॉइंट होता है, आप ये नीचे फॉलो कीजिए, ये ट्वीजर से इसका एक दो तीन, नीचे से तीन, ठीक है, ये तीन, देखिए तीन नंबर पिन से और ये ग्राउंड टच करने के बाद एस टी ऑन हो जाता है। जब एस टी ऑन हो जाएगा आप देख सकते हो इसका फिला जो डैमी लोड दे के रखा है वो ऑन हो जाता है और इसका पॉइंट पर वन हंड्रेड टेन वोल्ट के आसपास आ जाता है। आप मीटर पर फॉलो कीजिए, क्योंकि ये पीसीबी का जो चॉपर वो फायरिंग होता है तो इसलिए वोल्टेज अप डाउन करता है। ये अभी वन फोर्टी सेवन वोल्ट है, ठीक है। आप फॉलो कीजिए, आपको दिखाता हूँ ये पॉइंट पर, ठीक है। ये वन टेन वोल्ट का लाइन है, ठीक है। तो दोस्तों मैं अभी ऑफ कर देता हूँ।
तो दोस्तों एक्चुअली ये किस तरह ऑन होता है, ठीक है, ये आपको एक बार उल्टा करके दिखाता हूँ। ये जो प्रोसेसर आईसी है, ये जो सॉकेट आप देख रहे हो, ये सॉकेट पैनल बोर्ड का सॉकेट है। तो दोस्तों ये ऑडियो वीडियो का इनपुट का पॉइंट है, ठीक है। और ये पैनल जो बॉटम होता है, पैनल जैक ये होता है और सेंसर का पॉइंट है, इसका मेमोरी आईसी है। दोस्तों ये जो मेमोरी आईसी है twenty four C zero four zero four का इसका मेमोरी आईसी है, ठीक है। तो दोस्तों आपको थोड़ा सा ड्राइंग समझा देता हूँ। मेरा पास एक ड्राइंग बुक है, आप देख सकते हो, ये मनोहर लोटन का एक ड्राइंग बुक है। फर्स्ट आप देख लीजिए, ये Fonda 4 का एक चैसिस है, ठीक है। और इसका ड्राइंग मैं थोड़ा सा आपको समझा देता हूँ, आप फॉलो कीजिए। इसका ये पावर सेक्शन है, ठीक है, इसका ये पावर सेक्शन है और ये रिले है, ठीक है। और रिले से ऑन, ये जो डायोड मिडिल पिन पर डायोड आप देख रहे हो, यह से हंड्रेड टेन वोल्ट आउटपुट होता है, ठीक है। और ये जो कॉयल होता है, ये कॉयल ऑन होता है स्टैंड बाई ऑन करने का बाद, ठीक है। तो स्टैंड बाई ऑन करने के लिए इस पर एक सप्लाई आना चाहिए, जो ये स्टैंड बाई वोल्टेज होता है, ठीक है। ये स्टैंड बाई वोल्टेज होता है। ये स्टैंड बाई वोल्टेज कहाँ से आता है, फॉलो कीजिए। ये जो लाइन आप देख रहे हो, बीच में एक ट्रांजिस्टर है, आप देख सकते हो। ये जो स्टैंड बाई वोल्टेज जो लाइन होता है, ये जो स्टैंड बाई वोल्टेज का जो लाइन होता है, ये बीच में एक ट्रांजिस्टर है, यहाँ पर एक पावर ऑन ऑफ ट्रांजिस्टर है, ठीक है। ये पावर ऑन ऑन ऑफ जो ट्रांजिस्टर होता है, ये डायरेक्ट ये जो लाइन आप देख रहे हो, ठीक है, ये ये आईसी से, ठीक है, ये आईसी से सिस्टम कंट्रोल आईसी है, ठीक है दोस्तों। ये सिस्टम कंट्रोल आईसी है। आ, ये इसका आउटपुट और इसका डाटा शीट आप देख सकते हो, ये सिस्टम कंट्रोल आईसी है, ठीक है। तो ये सिस्टम कंट्रोल आईसी का सप्लाई आपको चेक करना पड़ेगा। चेक करने के बाद जब ये stand by output four volt ये पिन से देखने को मिलेगा, जब स्टैंड बाई आउटपुट हो जाता है वोल्टेज तो ज़ीरो हो जाता है। होने के बाद ये रॉन ये रिले ये रिले ऑन होता है, ठीक है, ये रिले ऑन होता है, ठीक है। और दोस्तों ये जो हंड्रेड टेन Volt line ये जो जाता है प्लस भी, ये जो मार्किंग करके रखा है, ये इस पर जाता है, आप देख सकते हो।
ये जो लाइन ये आई ई एस टी का तीन नंबर पिन पर जाता है। जाने के बाद इसका Eht supply जो होता है <coughs> यह से ये आउटपुट ट्रांजिस्टर पर सप्लाई आता है, ठीक है। और ये जो कॉइल आप देख रहे हो ये दो नंबर पिन से 180 वोल्ट आउटपुट होता है, ठीक है, 180 वोल्ट आउटपुट होता है। और इसका जो सात नंबर पिन, ये सात नंबर पिन से 12 वोल्ट आउटपुट होता है। ये 12 वोल्ट आउटपुट को आपको फॉलो करना होगा। और उसका बाद ये चार नंबर पिन ग्राउंड हो हो जाता है। और नौ नंबर पिन ये हॉरिजॉन्टल सॉरी वर्टिकल फ्रीक्वेंसी का लाइन है। और ये दस नंबर पिन जो होता है ये फ्लाईबैक पल्स जो ए एफ सी होता है, ए एफ सी लाइन का सप्लाई देता है, ठीक है। और इसका ए बी एल पिन नहीं है। और इसका जो सेकेंडरी साइड यह से स्क्रीन वोल्ट, फोकसिंग वोल्ट और ई एस टी जो फाइनल वोल्टेज वो आउटपुट हो जाता है, ठीक है। तो दोस्तों ये सेक्शन का अलग-अलग जो क्रोमा आई सी और जो video I F, sound I F, tuner section और इसका जो क्रोमा आई सी, इसका डाटा शीट मैं एक एक करके दे देता हूँ, आप देख सकते हो। और उसका बाद ये पीसीबी रिपेयर करने का समय प्रॉब्लम आएगा तो आप ज़रूर कमेंट कीजिए, ठीक है दोस्तों। और दोस्तों एक बात, ये पीसीबी रिपेयर करने के बाद अधिकतर जो सेटअप बॉक्स पर आप लाइन देके चलाएगा तो ब्लैक एंड वाइट पिक्चर देखा जाता है, ठीक है। तो इसलिए ये पीसीबी का जो ब्लैक एंड वाइट प्रॉब्लम होता है तो आप ये पीसीबी का पार्ट्स का ऊपर ध्यान मत दीजिए। आप जो ऑप्शन होता है मेनू का ऑप्शन और टू और पॉल सिलेक्ट करके चेंज करके देख सकते हो। और फाइव पॉइंट में मेगा हर्ट्ज जो इंडिया का मेगा हर्ट्ज होता है वो आप चेंज करके देख सकते हो, तो आपका प्रॉब्लम हंड्रेड परसेंट सॉल्व हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। ये वीडियो पूरा देखने के लिए।